हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ 10 मिनट में बनकर तैयार हो जाने वाले बहुत ही चटपटे और कुरकुरे snacks की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे आप ब्रेकफास्ट में शाम की चाय के साथ या बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। बिल्कुल भी ये ऑयली नहीं होते और बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। और इसे बनाने के लिए आपको पहले से कोई तैयारी भी नहीं करनी है, घर के ही सामान से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए फटाफट से बनाना हम शुरू करते हैं। तो इसे बनाएंगे हम फ्रेश मटर से। तो यहाँ पर आधा कप हमने मटर ली है और इस समय मार्केट में मटर आ भी रही है, तो एक बार इसे बनाइएगा ज़रूर। तो सबसे पहले मटर को हम बॉयल करेंगे। तो गर्म पानी में इसे हम दो से तीन मिनट के लिए उबाल लेंगे। ज़्यादा मटर को गलाना नहीं है, बस मटर हाथों से हल्की सी दबने लगे, ये देखिए। तो तकरीबन तीन मिनट के लिए इसे हमने कुक कर लिया था। मटर अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, तो इसे एक स्ट्रेनर में हम निकाल देंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाए और ये थोड़ी सी ठंडी भी हो जाएगी। तब तक एक मसाला तैयार करेंगे। तो मिक्सी के जार में दो लहसुन की कलियाँ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा जिसको हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है, दो से तीन हरी मिर्च और एक छोटी चम्मच जीरा और एक ही छोटी चम्मच साबुत धनिया डालकर पीस लेंगे। तो ये मसाला बनकर हमारा तैयार हो गया। और अब इसी मसाले में जो मटर हमने बॉईल करके रखी थी उसको डालकर ग्राइंड कर लेंगे। मटर को हम बाद में डाल रहे हैं क्योंकि मटर को हमें पीसना नहीं है, हल्का सा दरदरा करना है। तो ये देखिए मटर हल्की दरदरी हो गई। और अगर इसे हम पहले मसालों के साथ ही डाल देते तो मटर बहुत बारीक पिस जाती। तो एक बाउल में इसको हम निकाल लेते हैं और अब इसमें डालेंगे तिहाई कप बेसन। तो माप से कहें तो सात से आठ चम्मच ये बेसन है। और इसी में डाल देंगे दो चम्मच चावल का आटा। इससे जो नाश्ता है बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनेगा। एक छोटा प्याज बारीक चॉप करके डाल देते हैं और साथ में कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। कुछ मसाले डालेंगे तो आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, चुटकी भर हींग डालेंगे और नमक डालेंगे। तो यहाँ एक छोटी चम्मच नमक डाला है, नमक आप स्वाद के अनुसार डालिएगा। और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हुए इसका एक डो लगाएंगे। तो मटर और प्याज में बहुत सारा मॉइस्चर होता है, हाथों से अच्छे से मसलते हुए इसे हम मिक्स करेंगे। तो ये देखिए ये जो डो है आपस में बंध रहा है, पर अभी ये बहुत ज़्यादा ड्राई है।
तो इसमें एक से दो चम्मच हम पानी डालेंगे और वापस से इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो ये डो गीला हो जाएगा। तो ये देखिए, डो लगकर हमारा तैयार हो गया और इसे हमने बिल्कुल रोटी के जैसा डो लगाया है, ना ज़्यादा ये सॉफ्ट है और ना ज़्यादा ये हार्ड ही है। तो चलिए अब नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो हाथों पर हल्का सा तेल लगाएँगे और थोड़ा सा मिक्स लेंगे और इसे जैसा चाहें वैसे शेप में आप बनाकर नाश्ता तैयार कर सकते हैं। आप चाहें तो इसका ये देखिए इस तरह से गोल गोल शेप में भी बना सकते हैं, पर आज इसे हम सिलेंडर का शेप देंगे। ये देखिए इस तरह से तो सारा नाश्ता बिल्कुल इसी तरह से बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको हमारी ये रेसिपी अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा उसे लाइक और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये देखिए सारा नाश्ता बनाकर हमने तैयार कर लिया है। तो चलिए अब इन्हें हम फ्राई कर लेते हैं। तो तेल गरम होने के लिए पहले ही रख दिया था। गरम तेल में इन्हें हम डाल देंगे और उसके बाद गैस की फ्लेम मीडियम कर देंगे। तो एक बार में जितना नाश्ता आपका आ जाता है उतना आप डाल दीजिए। तो यहाँ पर हमने सारा नाश्ता ये डाल दिया है और जब एक साइड से हल्का सा इन पर गोल्डन कलर आ जाएगा तो इन्हें पलट देंगे। तो इसी तरह से उलट पलट करते हुए चारों साइड से बढ़िया गोल्डन कलर आने तक हम इन्हें फ्राई कर लेंगे। तो इन्हें फ्राई करते समय गैस की फ्लेम आप मीडियम ही रखिएगा, जिससे ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आ चुका है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये नाश्ता देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में ये उससे कहीं ज़्यादा tasty है। तो चलिए इस नाश्ते के साथ एक चटपटी सी चटनी भी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमने चटनी वाला जार लिया है, इसमें हरा धनिया डालेंगे। तो धनिया को पहले से ही अच्छे से हमने धुलकर साफ कर लिया था। चार से पाँच लहसुन की कलियां डालेंगे, एक हरी मिर्च छोटे-छोटे टुकड़े करके डाल देते हैं और खटास के लिए इसमें दो चम्मच दही डालेंगे। आप इसकी जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे और इनको हम पीस लेंगे। तो ये देखिए हमारी चटनी बनकर तैयार हो गई। एक बाउल में से हम निकाल लेते हैं। तो लीजिए हमारा नाश्ता बनकर तैयार है और ये कितने क्रिस्पी बने हैं, इनकी आवाज़ भी हम आपको सुनाते हैं। तो सुनिए आपने आवाज़, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, तोड़कर भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ऊपर से बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे, अंदर से उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट। आप इसे शाम की चाय के साथ या आपके घर में कोई मेहमान भी आए तो भी फटाफट से इन्हें बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.